दोस्तो जया बच्चे ने अपने जमाने में कई सूपर इट फिल्मों में काम किया है उनकी और अमिता बच्चन के चोड़ी दर्शकों को काफे पसंद आती है दोनोंने कई फिल्मों में एक साथ काम किया है लेकिन बेहत कम लोग ये पाच चाहते हैं कि जया बच्चन ने अमिता बच्चन की सबसे ब्लॉकबस्टर फिल्म की स्क्रिप्ट भी लिखी है अमिता बच्चन की 1988 में रिलीज हुए फिल्म शहेंशा काफी सुर्क्यों में रही थी ये फिल्म रिलीज होते ही परदे पर सूपर इट साबित हुई थी इस फिल्म का टैलोग रिष्टे में तो हम तुमारे बाप लगते हैं अभी तक हिट है तीनो आनन के डिरेक्शन में बनी इस फिल्म को जया बच्चन ने लिखा था जहां अमिता बच्चन के करियर में ये फिल्म सूपर हिट सा भी थुई थी इस फिल्म के बाद से अभी ता बच्चन के पॉपिलारिटी काफी बढ़ गए थी वही जया बच्चन को इस फिल्म के बाद कोई जादा पॉपिलारिटी नहीं मिली ये काफी कम लोग जानते हैं कि जया बच्चन एक अच्छी स्क्रिप्ट राइटर भी है बता और एक्ट्रेस तो जिरा बच्चे ने काफ़े पॉपिलरेटी हासिल की है और उनको स्क्रिप लिकने का भी काफ़े शौक हैं वो भले ही अब फिल्मों से दूर है लेकिन अपने ज़वाने में उन्होंने कई सुपरेड फिल्मों में काम किया था तो दोस्तों बापको बोली ओड का ये किसा कैसा लगा हमें कमेंट सेक्षन में जरूर बताना और वीडियो को लाइक और चानल को सब्स्रेब जरूर करना